समिती ने एक बार फिर बहुत सारी सीटों पर तफसील से चर्चा की आपने देखा के 124 विदान सभा की सीट कॉंग्रेस पहले ही बहुत दिन पहले घोशना कर चुकी 42 सीटों की घोशना हमने और कर दी कॉंग्रेस ने तो दो तिहाई से ज़्यादा सीटों की घोशना कर दी पर बी जेपी एक सीट की भी घोशना नहीं कर पाई क्या हम जेपी नड़ा जी से पूच सकते हैं नड़ा साहब आपको किस बात का डर सताता है नड़ा साहब को डर क्यों लगता है क्या इसलिए कि बुम्माई जी और नड़ा साहब और मोदी जी और अमिच्छा जी जानते हैं कि भाजप्पा ने सीट गोशित की और भाजप्पा में भगदर मची भगदर के डर से वो सीट अनाउंस करने से डर रहे हैं नड़ा साहब दरिये मत क्योंकि 40% कमिशन के ब्रश्टा चार का सच तो साड़े 6 करोड से अधिक करनाटका के हमारे भाई बेहन जान चुके हैं और कब तक आप खेर मनाएंगे मुख्य मंतरी कहते हैं मैं अपनी सीट से नहीं लड़ूगा मुझे दूसरी सीट दे दीजे अधिकतर मंतरी कहते हैं मैं अपनी सीट से नहीं लड़ूगा मुझे दूसरी सीट दे दीजे भाईया अगर आपके पास लड़ने वाले स्कार बरती करो उनको टिकेट दो कुछ फिल्म एक्ट्रेस बरती करो शायद आपकी बात बन जाए शायद इसी वज़े से आप सीट अनाउंस नहीं कर रहे और दूसरा महत्वपूर्ण मुद्दा जो आप दोनों ने उठाया फेडरलिजम संगिय धांचा जो इस देश में है उस पर कोई आकरमन नहीं कर सकता बारतीय जंता पार्टी की महाराष्टर की नाजायद सरकार ने क्योंकि वोट से चुने हुई सरकार नहीं वो भगोडों को इकठा करके बनाई हुई शिंडे सरकार है तो भाजप्पा की भगोडी महाराष्टर सरकार ने अपनी एक स्कीम क परनाटक के 500 और 600 गाउं के अंदर लागू कर दी और 94 करोड रुपिया अप्टित भी कर दी हैं हम ये सवाल पूछते हैं मोदी जी और अमिश्या जी से क्या आप इस देश में सिवल वार करवाना चाहते हैं कल को हर्याना पंजाब में स्कीम लागू कर देगा पंजाब और ह उत्तर प्रदेश में लागू कर देगा उत्तर प्रदेश बिहार में लागू कर देगा बिहार आगे उडिसा में लागू कर देगा आप प्रांतों का टकराव करवाना चाहते हैं पहले भी मोदी जी और अमिश्या जी की नाप के नीचे असान की पुलिस ने और अरुनाच पाकिस्तान हो जो उत्तरपूरम में आपने किया था अमिच्छा जी मोदी जी वो आप अब दक्षिन भारत के अंदर भी कर रहे हैं आपने अरुनाचल परदेश मनिपूर और असाम का जगडा करवाया बॉडर डिस्प्यूट करवाया लोग मरवाय आठ महीने तक मनिपूर क अदमी असाम नहीं आपाया क्यों अरुनाचल का अदमी असाम नहीं आपाया क्यों यह हमारा मुल्क है हम कहीं भी जाएं अब आप महराश्ट्र और करनाटक का जगडा करवा रहे हैं जान बूज कर दोनों जगे आपकी सरकार है हर रोज मोदी जी बार बार वहां जाते हैं दसवराज बोमई के अंदर तो इतनी हिम्मत नहीं बची वो इतने कमजोर मुख्यमंत्री हैं कि वो ना करनाटक के हितों की रक्षा कर सकते ना हमारे कंड़ा भाई बहनों के हितों की रक्षा कर सकते ऐसे मुख्यमंत्री को जैसा आप दोनों ने कहा बगेर विलंब के इस्ती दे देना चाहिए नहीं तो उसे बर्खास करना चाहिए और दूसरी तरफ मिस्टर शिंडे जो महराश्टर के मुख्यमंत्री हैं वो हिंदुस्तान के संगिये धांचे का और संविधान की धजिया उड़ा रहे हैं महराश्टर के गवर्नर को आटिकल 356 का इस्तिमाल करके उनकी सरकार को और मुख्यमंत्री को बर्खास किया जाना चाहिए उदर महराश्टर के मुख्यमंत्री बर्खास हो इधर करनाठर के मुख्यमंत्री बर्खास हो क्योंकि भाजप्पा के पास अब कोई मुद्दा नहीं बचा, उन्होंने सारे हत्कंडे अपना लिये, हिंदू, मुसल्मान, सम्षान, कबरिस्तान, जातियों का टकराव, स्सी, स्टी का टकराव, लिंदायत, वोका लीगा का टकराव, अब कुछ नहीं बचा, तो अब प्रा करती है, राष्टिय कॉंग्रेस अभी जिंदा है, सिधार मया जी, डीके शिव कुमार जी के नेत्रितम में, संगिये धांचे का उलंगन जो महराष्टर द्वारा किया जा रहा है, उसके खिलाफ हम निरनायक लड़ाई लडएंगे, और हम मान करते हैं, प्रदान मंतरी वा आप नहीं करेंगे,